नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते करकर आशिवालों दोस्तों क्यों लोग आप से जलते हैं कुछ तो खाश होगा आप में तभी तो लोग आप से जलते हैं जिया दोस्तों आज को यह वीडियो आप शिर्वी के लिए बहुत ज़्यादा महत पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली हैं जिया दोस्तों आप इन्हें बिल्कुली मिश्णा करें और शुरू सिरे कर अंतर दिखेगा कि दोसों आज के इस जीवन काल में लोग जो हैं एक दुश्रे को देख कर बहुत ज़्यादा जल रहे हैं जिया दोसों आप शावने वाले से ज़्यादा अच्छा कमाने लगे कुछ अच्छे कारी उन्से करने लगे तो दोसों उनकी नजरों में तो आप रहेंगे लेकि दोसों आपको बता दें कि वहाँ आपके दुश्मन बन जाएंगे जिया दोसों आप शावने वाले से ज़्यादा अच्छा कमाने लगे अच्छा कारी करने लगे उनसे हर छेतर में आप कुछ अलग करने लगे तो दोस्तों उनकी नजरों में आप जो है खटकने लगते हैं कि दोस्तों वे आपके पेशे आपके रुत्वे को देखकर बरदास नहीं कर पाते हैं जे दोस्तों और आपको उपर बढ़ने में आपके अंदर की अच्छाई का शबसे बड़ा हाथ है वही आपको शबल बना रही है जिसके कारण दोस्तों बहुत ही आप आगे तक निकल रहे हैं जे दोस्तों आपको बता दें बुरी नजर वाले आपको नीचे करने की कोशिश में लगे हुए हैं जे दोस्तों आपको उनसे कोई लेना देना नहीं है लेकिन दोस्तों लोगों को आपसे लेना देना है आपको वो चैन से जीने ने देंगे कि दोस्तों आपकी शबलता उनक लेकिन हम आपको खुशन रहने नहीं देंगे एशी कश्मे तक खा लेते हैं दोस्व हमारी भगवान शिर्विंदि है कि आपको इशी लोगों से बचाए जो दोसों आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिरे क्यों लोग आप से जलते हैं तो दोस्व वीडियो को अं जो बहुत ज़्यदा महत्पनुगी आप इन्हें अन्त तक दिखीगा तो चली दोसों बात करते हैं दोसों आप लोग के करम भाव और शौमी भाव का जो भगवान है श्री शनिदेव हैं जे दोसों और इसलिए इस राशी के शब्से लग्की दिन शनिवार और मंगलवार र लिए हमेशा सपल सब्सक्त होंगे तो दोसों आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी की ही एक एशी खाश्यत है आपको दिखावा करना बिलकुल भी पशन नहीं आता जिया दोसों आप लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोसों पुछ ना कुछ यहसा शंक्ट आपके उपर जरूर आता है जिससे आपकी क्छुशी दुक में बदल जाती है इसलिए दोसों आप लोग जो है ज्यादा दिखावा और खुशी जाहिर नहीं करतें इसकी शाथ दोस्तों आपको बता दी कि आप लोग अपने वैभार में बहुत इमर्दार रहते हैं इसलिए शारी गर्ष जो है आपकी नेचर को पशंद करती है और आपको यह लग्यां भी पशंद है जो कि क्रियेटिव फिल्ड में होती है और दोस्तों जिन में ज़्यादा एटिटूर भी नहीं होती है अपना खुशी देखते हैं चाहिए आपके उपर कितना भी टेंशन और कितना भी चिंता हैं क्यों नहीं हो आपका वैभार सभी को बहुत ज़्यादा पशंद होते हैं और सभी लोग आपके उपर बहुत जल्दी एक आकरशित होते हैं ये दोस्दो आप लोग मुद्धिवान होने के शार साहत, भीवार कुशल भी होते हैं, एक बात आपकी और है, कि आप जब भी दुख्य होते हैं, तो धोस्वब आप लोगा किशी जबी अपने दुखका कारण जल्दी नहीं बताते हैं, आप अपनी अपना जो दुख है, ज या पिर नहीं दोस्तों कमेंट करके आप अपना नेचर जरूर बताईएगा और दोस्तों इसके शादिम आपको बता दे कि बहुत बार आपके शादेशा हुआ है कि आपको अपने ही लोग बहुत ज़ादा दुक पहुंचाते हैं दोस्तुं यानि कि आप लोगों को अपने करीबी लोग कि जो है वह यदा कृष्ट देते हैं दोस्तुं एक बात पर गौर करिएगा कि बाहर के लोग अगर आपको चोठ पहुंचाएं तो दोस्तों का स्रमना आपको कर लेती हैं लेकिन दुख基本 होता है जब आपके अपने करीवी fired लोग आपको दुख पहुंचाते हैं आपके सथल बुरा वैवार करते हैं आपके शौल ऐसा अक्षड देखा गया है आपका बहुत बार अपमान भी हुआ है आपकी मान श्रमान को अपने ही लोगों ने बहुत बार ठेज पहुँचाई है लेकिन दोस्तों आज हम आपशी एक शवाल कर रहे हैं जो आपके शाथ हो रहा है आखिर आपके शाथ होता ही रहेगा अगर हाँ तो दोस्तों कब तक होता रहेगा आखिर कब तक यह जालिम दुनिया आपका फाइदा उठाती रहेगी आपको धोखा कब तक मिलता रहेगा जो दोस्तों आखिर कब तक आपकी इमोशन की आपकी फिलिंग की कदर नहीं होती आपके जियोन में अभी तक आपको वश्रफलता नहीं मिल पाई है जिसके लिए आप कारी कर रहे हैं जिसके लिए आप जी रहे हैं जिसके लिए आपको हर चीज में शंगर्ष का स्मना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्ष यही पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वो भी बहुत संगर्ष और आपकी कड़ी मेहनत से ही आपको प्राप्त हुई है दोसों आपने किशी से भी अपने किशी से भी यह चीजें नहीं मांगी है कोई भी खेरियत से आपको यह चीज नहीं मिली है दोस्वों आपने बहुत ही मेहनत करके खुद की दिन रात एक करके जाग जाग कर आपने जो भी शफलताएं हैं उन्हें हाशिल किये हैं लेकिन दोस्वों फिर भी यह दुनिया आपकी शफ़ाँनों की कदर नहीं करती और दोस्तों आपको थोड़ी से सफलता क्या मिल जाती है कि यह दुनिया आप से जनने लगती है आपको नीचे गिराने की कोशिज करने लगती है पिछले कुछ शालों से आपकी आर्थिक सित्य में भी भरी गिरावट आई है जो दोस्तों आपको बता दी कि आपका जीवन मा पुरी तरह शेह बिखर गया है दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा कि लोगों में लोगों ने मन शेह कभी भी आपको नहीं पोचा आपको मान शमान नहीं किया उपर शेह आप से यह लोग मिठा मिठा बात करते हैं लेकिन अंदर शेह यही लोग आपके उपर क्या करत हैं और दोस्वन इसका या विये कारण होशगता है कि आप लोग होते हैं वह बहुत ही शांप दिल के होते हैं चीहां दोस्वन आप लोगों की जो भी बात होती है वह बिल्कुल ही शांप मूँत पर होती है लेकि दोस आप outsory dill कोई भी पाप नहीं चुपाते हैं जैंदोस्तों अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते और इसी वैवार के चलते लोग आपको अंदर यह अंदर पशन नहीं करते जैंदोस्तों मैं आप शी कहना चाहूँगा कि आप यह आदत को बिलकुल भी ना बदले दूसरे लोग चाहे किसी तरह हो लेकिन दोस्तों आप उपनी आदत बिलकुल ना बदले क्यों दोस्तों आपकी यही आदत आपको लोगों से अलग बनाती है आप पर हमेशा से लोग अलग-अलग इंजाम भी लगाते हैं आपने जिसको अपना मान शमान दिया है उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शाथ छोड़ा है दोस्तों आप हमें कमेंट में बताईएगा क्या मैं गलत बोलाओं आपने जिनका भी शाथ दिया है आज वो आपके शाथ खड़ा है क्या वो आपको पुछता है क्या वो आपकी मुश्किल समय में आपसे कंदे मिलाकर खड़ा है क्या जिया दोस्तों इन शबी का जबा नहीं दोस्तों आप बिल्कुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दोस्तों गरहों की गोशर की सिद्धी के शाथ बहुत अच्छा रहने वाले हैं और आने वाले शमय में आपका भी जिवन पावश्य बदले ने कि बगवान श्रीन дेव का अशरावद अब आने वाले शमय में आपके उपर पढ़ने वाले हैं एक बात यह भी है दोस्तों ने आप जरूर ध्यान से सुनिएगा कि बगवान श्रीन देव निया की देपता हैं जो लोग अनियाय करते हैं बगवान श्रीन देव उन्ह करेंगे आपको इतना करना है कि आपको इस लोगों से दूरी बना कर रखने हैं जे हाँ दोसों इस बात को आप जरूर ठान लें कि आपको इसे लोगों से बात बिल्कुल भी नहीं करनी है होशके तो आप इन शे अपना रिष्टा ही तोड़ दे जिया दोसों लेकिन अगर कोई ऐसी बात है कि आप ऐसी रिष्टा नहीं तोड़ सकते हैं आपकी बहुत करीबी लोग है यानि कि आपका भाई है आपका बहन है या फिर आपके शिसलाल पक्ष के कोई भी व्यक्ति ही क्यों नहीं हो जिया दोसों आपकी पतनी अगर आप शे दूर नहीं जा रही है तो दोसों आप इतना तोग कर ही शक्ते हैं कि आप इनसे बात भी करना बन कर दें जिए दोस्तों जितनी भी होश किये कम से कम बात करें क्योंकि दोस्तों जाहिर शीबात है कि आप में भी अब बहुत कुछ शेहन कर लिया है और दोस्तों शेहन करने की भी हद होती है और कोई लिमिट होती है कोई शीमा होती है शादी दोसों आपको बता दें कि जब ऐसे लोग आपसे तमिश्य बात नहीं करते हैं आपका दर्द नहीं शमझते हैं आपकी फिलिंग्स को ठेस पहुचाते हैं योग के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते हैं तो दोस्तों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है शिर्फ आपको इन से दूरी बना कर रखनी है जिया दोस्तों बात सित आपको इन से बिलकुल ना करना है और साधी दोस्तों आपको बताती कि आपको निराश होने की कोई भी आप शक्ता नहीं है तो दोस्तों जब भी में शुर्पस दिनायनि के दिए भगवान्स्रोदेप आपके कारियों में आपके शात रहते हैं जिए दोस्तों बिल्कुलियाप शच्य मंद्पेस जिस प्रकार तो याद करते हैं तो इसी प्रकार आप उन्हें हमेशा याद किजिएगा तो यह आपके कर्म भाव और लाव भाव के श्वामे हैं तो यह आपके जुनकाल में हमेशा शुब्रकार ही आपको देने वाले होंगे दोस्वं अंत में आप शिबस यही निवेदन है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा शाथी बेल आइकन को पेश करकी और पर्श लेट किर दिएगा जे दोस्तों इससे हमारी आने वाली वीडियो आप तो सबसे पहले पहुंचेंगी धन्यवाद